हेलो इब्रीवान, वल्कम बैक टू बार्राम पोटाग्रफी दूस्तो इस तरीके के 3D AI बाले कार्टून फोडोस आज की रिड़ में इंस्टाग्राम पर बहुत ज़दा भाइरल है बहुत से लोग ऐसे फोडोस पोस्ट कर करके बहुत सारे फोल्वर्स गेन कर रहा है अब 3D AI कार्टून फोडों में कनवर्ट कर पाओगे बहुत सिंपली एकदम फ्री में तो चलिए देखते हैं कैसे यह फोडोस क्रेट किया जाता है और इसके लिए आप अपने गूगल क्रूम ब्रावजर को ओपन करिए और गूगल में सर्च करिए श्टाइलर AI लिखकर तो यह वाला जो वेबसाइट है आपके सामने आ जाएगा इसको आप ओपन कर लिजे अगर आप अपने फोन के अंदर यह प्रोसेस को फोलो कह रहे हूँ तो अपने गूगल क्रूम ब्रावजर के अंदर यह त्री डॉट पर क्लिक करती हुए डेक्स्टोप साइट को ओन करके रखिएगा और डेक्स्टोप मोड पर इस वाइबसाइट को ऊपन करिएगा वाइबसाइट ओपन हो जाने के बाद राइट साइट बे ऊपर की तरब आपको साइन आप का बटन दिखाए देगा उस पर क्लिक करना है आपको Simplies New Project के ओपर क्लिक करना है तो इसका जो Dashboard है वो आपकी सामने Open हो जाएगा इधर आपको Import Image का Option दिखाए देगा उस पर क्लिक करते हुए अपना जो फोटो है उसको Import कर लेना है आपका image आजाने के बाद यह जो yellow color का image to image वाला button आपको दिख रहा है उसके उपर आपको click करना है और यहाँ पर prompt के जगह पर आपकी photo में जो है उसको आपको describe करना है बेड़ आपको manually describe नहीं करना है यहाँ पर आपको auto prompt करके यह जो button दिखता है उसके उपर click कर देना है तो इसका जो AI है आपकी photo को analyze करगा और आपकी photo में जो है उस हिसाब से यहाँ पर prompt अपने आप लिख देगा आप देख सकते हो यहाँ पर prompt आ जुका है और इसने मेरे photo को बहुत ही अच्छी तरह के से describe कर दिया है अब उबर की तरफ यह जो style आपको दिख रहा है इसको आपको change करना है इधर से यह जो first बाला option है innocent cutie इस बाले option को आपको select कर लिए और नीची के तरफ यह जो style intensity है इसको आप थोड़ा सा बढ़ा सकते हो और फिर आपको stylize के उपर click कर देना है तो यह जो AI है आपकी photo को analyze करेगा और यहां पर आपको कुछ sample photos create करके देगा जहां पर से आप best option को choose कर पाऊगे और तो मेरे समने यहां पर चार अलग-अलग result आ चुका है जिन में से यह जो नीचे का left side का जो result है यह मेरे को सबसे ज़ादा accurate लग रहा है तो इसको मैं select इसको मैं canvas के उपर लेकर आ जाँगा तो यहां पर फोटो मेरा तो आ चुका है बट अगर आप मेरे चेहरे के उपर नजर करेंगे तो जो face है वो मेरे खुद के तरह नहीं दिख रहा है यह कुछ अलगी दिख रहा है बट डोंट वरी स्कॉम fix कर लेंगे तो यहां पर अभ इसको अगराना क्या है ऊपर आसा जो एक स्बस्राइब करना है तो यह क्यों पर कूल छाइए और जो स Sorry मैं फोरी स्कॉल कर लियना है Скjarty मेरे बैसे को बढ़े जाए शुक्रण आप एक नया tab create करिए और यहां पर आप search करिए Remaker AI करके तो यह जो Remaker AI का website है यह आपको मिल जाएगा इधर आपको आजाना है इस website के अंदर आपको सबसे पहला option दिखाए देगा face swap का इसके अंदर आपको जाना है और यहां पर आपको दो जो फोटो आपने डाउलोड करे थ आप उसके बाद नीचे के तरब swap का option आपको दिखाए दे रहा होगा उसके पर आपको क्लिक करना है तो यहां पर face swapping के जो process है वो start हो जाएगा और यह थोड़ा टाइम लेगा face को swap कहने में alright so result हमारा आ चुका है और अभी आप देख सेकते हो face swap हो चुका है और यह जो फोटो है बिलकुली मेरे जैसा दिख रहा है मेरा जो original face structure या फिर face का जो shape है इधर restore हो चुका है और अपना जो फोटो है एक realistic 3D cartoon photo में convert हो चुका है जिसको हम simplest download बटन के पर क्लिक करते हुए download कर सकती हो अप scale AI करके अगर आप search करेंगे तो यहां पर बहुत सरे websites मिल जाएंगे आपको जहांपर से आप अपने फोटो को अप scale कर सकते हो यानि कि उसका जो resolution है उसको बढ़ा सकती हो और एक high quality photo में convert कर सकती हो alright so that's it कुछ इस तरीके से आप अपने खुद के फोटो को एक 3D cartoon AI फोटो में convert कर सकते हो और social media बर post करते हुए followers gain कर सकते हो comment करके ज़रू बताइए ये वीडियो आपको कैसा लगा अगर वीडियो आपके लिए helpful और informative रहा तो please वीडियो को like share करते हुए चैनल को subscribe कर लेजेगा